नमस्कार, स्वागत है आपका उत्तराखंड की खबरों में और मैं हूँ आपके साथ सुमन पाल। राष्ट्रीय महिला आयोग की 30वीं वर्षगांठ पर ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज महिला कर्मचारियों को संबोधित करेंगे और राज्य महिला आयोग ने कई विभागों को इस ऑनलाइन कार्यक्रम से महिला कार्यकर्मियों को ही जोड़ने के संबंध में निर्देश दिए हैं। और राज्य महिला आयोग की सदस्य सचिव कामिनी गुप्ता ने कहा कि PM नरेंद्र मोदी के ऑनलाइन कार्यक्रम से अधिक से अधिक महिला कर्मचारियों को जोड़ा जा सके और इसके लिए कई विभागों को निर्देश भी दिया गया था कि इन महिला कर्मचारियों का रजिस्ट्रेशन करवाया जाए। साथ ही राज्य महिला आयोग ने इस संबंध में ही कई विभागों को निर्देश दिया था कि ऑनलाइन कार्यक्रम से महिला कर्मचारियों को जोड़ने के लिए उनका रजिस्ट्रेशन कराएँ। और राज्य महिला आयोग के सदस्य सचिव कामिनी गुप्ता ने कहा कि आयोग की अध्यक्षता कुसुम कंडवाल ने के निर्देश पर ही महिला कर्मचारियों को ऑनलाइन कार्यक्रम के साथ ही जोड़ने के लिए उनका रजिस्ट्रेशन कराने को कहा गया था। प्रदेश के पर्वतीय जिलों में ही मौसम से 2 से 5 फरवरी तक चुनाव प्रचार में ही खलल डालने जा रहा है और मौसम विभाग ने कहा है कि इस दौरान पहाड़ी क्षेत्र में बारिश और बर्फबारी की संभावना है। मौसम विभाग के निर्देशक विक्रम सिंह ने बताया है कि 2 फरवरी को ही उत्तरकाशी, चमोली और पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग और बागेश्वर जिले में हल्की बारिश और बर्फबारी की संभावना है, जबकि मैदानी जिलों में भी कोहरा छाने के आसार बताए गए हैं। 3 फरवरी को गढ़वाल मंडल के ही पर्वतीय जिलों और कुमाऊं के ही पिथौरागढ़, बागेश्वर, नैनीताल, चंपावत जिलों में बारिश और बर्फबारी की संभावना जताई गई है। वहीं अल्मोड़ा, उधम सिंह नगर जिले में भी कुछ स्थानों पर ही हल्की बारिश हो सकती है। 4 और 5 फरवरी को भी विशेष मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है। और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि आज देहरादून में सुबह शाम धुंध छाने की भी संभावना है, जबकि दिन में धूप खिली रहेगी। वहीं मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी सोमवार को ही मुख्यालय पौड़ी पहुंचेंगे। यहां सीएम बुआखाल में ही पार्टी पदाधिकारियों और कर्मचारियों के साथ ही बैठक करेंगे और इसके बाद मुख्यमंत्री धामी मुख्यालय पौड़ी बाजार क्षेत्र में ही पौड़ी विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी राजकुमार पौड़ी के पक्ष में ही डोर टू डोर मतदाताओं से मतदान की अपील भी करेंगे। इसके साथ ही भाजपा जिला महामंत्री जगत किशोर बड़थवाल ने भी बताया है कि सीएम धामी दोपहर बाद ही मुख्यालय पौड़ी पहुंचेंगे और उन्होंने बताया कि चुनाव प्रचार को लेकर ही निर्धारित कार्यक्रम के तहत ही सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। दरअसल आगामी 14 फरवरी को उत्तराखंड में ही विधानसभा चुनाव होने हैं और इसके मद्देनजर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी कई विधानसभा सीटों पर ही डोर टू डोर प्रचार कर रहे हैं।
उत्तराखंड के चुनावी मैदान में किस्मत आजमा रहे 23 प्रत्याशियों के नामांकन शनिवार को कई कारणों से खारिज कर दिए गए और 727 उम्मीदवारों के नामांकन पत्र वैध पाए गए हैं। फिलहाल आपको बता दें कि अभी उम्मीदवारों के लिए नाम वापसी का विकल्प बचा हुआ है। वहीं शनिवार को ही गढ़वाल मंडल के सात जिलों में ही तेरह और कुमाऊं मंडल के छह जिलों में दस नामांकन रद्द हुए हैं। निर्वाचन विभाग के मुताबिक शुक्रवार की रात तक ही प्रदेश में तेरह जिलों की सत्तर विधानसभा सीटों पर ही 750 उम्मीदवारों ने नामांकन कराया था। वहीं शनिवार को ही नामांकनों की स्क्रूटनी जो थी वो भी की गई थी और इसके साथ ही तेईस उम्मीदवारों के नामांकन रद्द हो गए। टिहरी में एक नामांकन रद्द हुआ है और इसके अलावा देहरादून में तीन और हरिद्वार में चार, पौड़ी गढ़वाल में पांच और पिथौरागढ़ में ही एक, बागेश्वर में तीन और अल्मोड़ा में एक, चंपावत में एक और उधम सिंह नगर में चार नामांकन रद्द हुए हैं। वहीं उत्तरकाशी, चमोली और रुद्रप्रयाग और नैनीताल में कोई भी नामांकन रद्द नहीं हुआ। खबर आपको बता दें कि ये भी है कि उत्तराखंड के ही चुनावी मैदान में 727 उम्मीदवार बचे हैं और आपको ये भी बता दें कि जिलावार देखें तो देहरादून में ही सबसे ज्यादा उम्मीदवार हैं। यहाँ स्क्रूटनी के ही 141 उम्मीदवार चुनावी मैदान में बचे हैं। तो वहीं पौड़ी गढ़वाल जिले की ही छह विधानसभा सीटों पर ही सबसे ज्यादा पांच नामांकन रद्द हुए। यमकेश्वर, पौड़ी और श्रीनगर चौबटाखाल में भी, कोटद्वार में भी और एक नामांकन रद्द हुआ है। पिथौरागढ़, चंपावत और अल्मोड़ा में भी एक एक नामांकन रद्द हुए हैं। इस बार मौनी अमावस्या का ही योग दो दिन 31 जनवरी और 1 फरवरी को पड़ रहा है। दो दिन मौनी अमावस्या होने के कारण ही स्नान के लिए विशेष योग करना पड़ रहा है। इस दिन स्नान, दान और तर्पण, प्रीत यज्ञ आदि करने से ही प्रीत दोष की मुक्ति मिलती है। और आपको बता दें कि सरस्वती मंदिर के पुजारी आचार्य राकेश शुक्ल ने बताया है कि 31 जनवरी को सोमवती और 1 फरवरी को भौमवती का योग सामान्य दिनों की अपेक्षा सोमवार और मंगलवार को ही पढ़ने का इसका खास महत्व हो जाता है। और माघ कृष्ण अमावस्या को ही मौनी अमावस्या के नाम से जाना जाता है। दरअसल शास्त्रों के अनुसार इस दिन मौन रहकर ही स्नान करने का विधान है और 31 जनवरी को अमावस्या तिथि दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होगी। इसके बाद एक फरवरी को ही ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर तक रहेगी, ऐसी भी जानकारी है। और आपको बता दें कि उन्होंने कहा है कि माघ कृष्ण अमावस्या को ही मौनी अमावस्या के नाम से जाना जाता है। मौनी अमावस्या के दिन दान और तर्पण प्रीत यज्ञ करने से प्रीत दोष से मुक्ति मिलती है और इस दिन पितरों के निर्मित जनजांजलि को लेकर भी घर में सुख समृद्धि आती है। मौनी अमावस्या के दिन ही सृष्टि के आदि पुरुष महाराज मनु का जन्म हुआ था और इस कारण भी इसे मौनी अमावस्या के नाम से जाना जाता है।